नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार। आज एक खबर को लेकर आपके बीच हूँ। खबर थोड़ी अटपटी है, थोड़ी तकलीफदेह है, लेकिन ज़िंदगी का हिस्सा है। ज़िंदगी में सिर्फ अच्छी चीज़ें नहीं रहती हैं, कुछ बुरी चीज़ें भी रहती हैं, तकलीफदेह चीज़ें भी रहती हैं। मध्य प्रदेश के उज्जैन में, जो कि महाकाल की वजह से खबरों में रहता है, इन दिनों वहाँ के विधायक मुख्यमंत्री भी हैं मध्य प्रदेश के, इसलिए भी खबरों में है। उज्जैन ज़िले की एक खबर आई है। जिला मुख्यालय से कुछ दूरी पर एक गांव है, गांव या कस्बा, वहाँ पर एक महिला ने अभी कुछ देर पहले, कुछ घंटे पहले अपने जेठ और पति दोनों को गोली मार दी। पहले जेठ को गोलियां मारी, उसके बाद पति को गोलियां मारी। पुलिस का ऐसा कहना है कि परिवार के और लोगों को भी मार डालना चाहती थी वो, लेकिन इन दो को मारने के बाद में पति वहीं पे मर गया, जेठ अस्पताल के रास्ते में मरा। दिन दहाड़े खुली रोशनी में सड़क पर ट्रैफिक के बीच में ये महिला देशी कट्टा लेकर हाथ में चलते हुए थाने पहुंची। वहां जाके उसने सरेंडर कर दिया। उसने कहा कि मैंने ऐसा ऐसा अपने पति को और अपने जेठ को मार डाला है। पुलिस उससे पूछताछ कर रही है, लेकिन जो शुरुआती जानकारी जो सामने आई है वो ये है कि परिवार के भीतर जमीन वगैरह को लेकर कुछ विवाद चल रहा था। इस विवाद को लेकर ये महिला, सविता नाम है उसका, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है, उसने ये हिंसा परिवार के भीतर की। थोड़ा अटपटा है मामला। आमतौर पे महिलाएं पिस्तौल से, बंदूक से हत्या करें ऐसा कम होता है। महिलाओं का कभी ऐसा करने का कोई मामला सामने आता भी है तो वो जहर मिलाकर, जो कि थोड़ा कम अहिंसक किस्म का मामला लगता है, जहर वगैरह से महिलाएं मारती हैं, ऐसी घटनाएं कभी-कभी सुनाई देती हैं। लेकिन खुले आम उसने घर के भीतर इस तरह से मारा और जाकर थाने में सरेंडर कर दिया और उसके सिर पर पल्लू है। आप वीडियो देखेंगे, हम कोशिश करेंगे दिखाने की आपको अभी। तो वो महिला जिस तरह से सिर पे पल्लू लेकर परंपरागत परिवार में रहने वाली एक घरेलू महिला है, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है, कोई बहुत हाई प्रोफाइल उसकी नौकरी नहीं है, उसने ये हत्या की। तो इसको लेकर मैं सोच रहा था कि क्या ये महिलाओं के बीच में किसी किस्म के एक बदलाव का एक संकेत है कि एक महिला भी पारिवारिक हिंसा से थक कर, पारिवारिक तनाव से थक कर, या कोई भी और वजह रही होगी, पति और जेठ दोनों को गोली मार रही है वो और पुलिस में जाकर आत्मसमर्पण कर रही है। ऐसा खबरों में आया है कि इस महिला का जेठ जो है वो अवैध हथियारों का काम करता था, पुलिस ने उसको कुछ अरसा पहले पकड़ा भी था। हो सकता है इसकी वजह से भी घर में ऐसे अवैध हथियार रखे हों और इस महिला को उसकी जानकारी रही हो, उसने उसका इस्तेमाल कर लिया हो। घर में हथियार रहने से एक खतरा जो बढ़ जाता है उसका भी एक संकेत है ये। लेकिन मैं उसके ऊपर अभी जाना नहीं चाह रहा हूँ। मैं इसके ऊपर जाना चाह रहा हूँ कि महिलाएँ इतनी बड़ी पारिवारिक हिंसा अगर कर रही हैं या किसी किस्म के संबंधों में इतनी बड़ी हिंसा कर रही हैं, तो क्या ऐसे मामले हाल के पाँच, दस, पंद्रह बरस में कुछ बढ़ते दिख रहे हैं? कम से कम खबरों में तो मुझको बढ़ते दिख रहे हैं ऐसे मामले। ऐसे मामले दो तीन किस्म की हिंसा के आ रहे हैं। किसी महिला का किसी और से संबंध हो गया, वो प्रेमी जो है वो ब्लैकमेल कर रहा है, तो ऐसे में महिला अपने पति को बताती है कि ये मुझको ब्लैकमेल कर रहा है या मुझको साथ जाकर रहने का दबाव डाल रहा है, या पति को कहीं से पता लग जाता है ऐसे प्रेम संबंध का, तो वो महिला ही पति के साथ मिलकर किसी और भाड़े के हत्यारे को लेकर किसी तरीके से प्रेमी को मारने में हिस्सेदार हो जा रही है। कहीं पर अपने पति से थकी हुई महिला जो है वो भी ऐसा कर रही है कि प्रेमी के साथ मिलके पति को मार डाल रही है, उसमें प्रेमी के कोई दोस्त भी मदद कर दे रहे हैं, ऐसे भी मामले सामने आए हैं। तो मैं सोच रहा हूं कि 15-20 बरस पहले तो मुझको ऐसे मामले इतने सुनाई देते नहीं थे कि जिसमें महिलाओं की हिंसा में हिस्सेदारी ऐसी दिखाई पड़ती हो, इतनी सुनाई पड़ती हो। हालांकि मैं ये बात केवल खबरों के मेरे जो ऑब्जर्वेशन है उसके आधार पे मैं कह रहा हूँ, मैंने कोई आंकड़े इसके नहीं निकाले हैं, लेकिन मैं मैंने कुछ लोगों से बात करने की कोशिश की, मैंने कुछ महिलाओं से बात करने की कोशिश की। एक पुराने पुलिस के रिटायर्ड अफसर यहाँ पर हैं, आर के विज, जो स्पेशल डीजी होकर रिटायर हुए छत्तीसगढ़ में, उनको आपने हमारे इस स्टूडियो में देखा हुआ भी है, पहले इंटरव्यू किया है हमने, उनसे भी मैंने पूछा तो मेरे पूछने पर उनको भी ऐसा लगा कि शायद हाल के बरसों में ऐसी घटनाएं कुछ ज़्यादा सुनाई दी हैं, लेकिन वो पुलिस महकमे के हैं तो वो आंकड़ों के बिना कुछ ज़्यादा बात करना नहीं चाहते थे इस पे। मैंने कुछ एक महिलाओं से बात की, एक महिला पत्रकार से बात की, एक महिला सामाजिक कार्यकर्ता से बात की, एक टीवी जर्नलिस्ट महिला से मैंने बात की, उनसे मैंने समझने की कोशिश की।
इनमें से एक को इस बात पर आपत्ति थी जो मैंने कहा कि क्या ये किसी तरह से महिलाओं की बढ़ती हुई आत्मनिर्भरता का एक संकेत है कि महिला और कामों में आगे बढ़ने के साथ साथ अगर ज़रूरत पड़ती है, अगर उसको लगता है तो वो हिंसा में भी आगे बढ़ रही है पहले के मुकाबले। उनका कहना है कि इसको आगे बढ़ना मत कहिए, इसको एम्पावरमेंट, महिलाओं का आर्थिक आत्मनिर्भरता, उनकी बढ़ती हुई आत्मनिर्भरता से जोड़कर देखना गलत होगा। मुझको भी लगता है ऐसा जोड़ना गलत होगा। कुछ लोगों को ये आपत्तिजनक लग सकता है, कुछ महिलाओं को ये अपना अपमान लग सकता है, लेकिन घूम फिर के मेरे दिमाग में जो बातें आती है वो मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। हाल के 10, 15, 20 वर्षों में हिंदुस्तान की लड़कियों और महिलाओं के बीच में दो तीन चीज़ें बढ़ी हैं। एक तो महिला शिक्षा बढ़ी है, उनकी आत्मनिर्भरता बढ़ी है, वो पहले के मुकाबले अधिक काम करने बाहर निकलने लगी हैं। वो मजदूरी से लेके कारखाने के काम से लेके सरकारी या निजी संस्थानों की नौकरी तक में ज़्यादा संख्या में जाने लगी हैं। उनके पास मोबाइल फ़ोन आ गया है जो उनको दुनिया से जोड़े रखता है। उनके पास कम से कम दोपहिया आ गया है जिससे उनकी मोबिलिटी बढ़ गई है, कहीं आना जाना शुरू हो गया है जो पहले आसान नहीं था। इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे उनकी मौजूदगी और उनके निजी जान पहचान दोस्ती जो बढ़ रही है, सोशल मीडिया की दोस्ती बढ़ते बढ़ते मोबाइल फ़ोन, व्हाट्सएप मैसेंजर वगैरह पे आने लगती है, लोगों के बीच में प्यार मोहब्बत की बातें होने लगती है। तो एक किस्म से जो विवाहेतर संबंध जो रहते थे, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स जिनको कहते हैं, वो अब मर्दों का एकाधिकार नहीं रह गया। मुझको विज साहब ने यह भी याद दिलाया कि इंडिया टुडे जैसी मैगजीन के जो सर्वे आते हैं कि विवाहेतर संबंध है, एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशंस पे जो सर्वे आता है उनका, उसमें पुरुषों के मुकाबले महिलाओं और लड़कियों की संख्या ज़्यादा है ऐसे संबंधों में, जो शादी से परे ऐसे संबंधों में है। मैं नहीं जानता कि वो सर्वे सच है कि नहीं, कि मैगजीन अपना सर्कुलेशन बढ़ाने को ऐसा सर्वे करती है, मैं उसकी हकीकत नहीं जानता। हमने छत्तीसगढ़ जैसे राज्य में ही देखा है कि चुनाव के जितने सर्वे हुए वो सारे झूठे साबित हुए, तो मैं उसके ऊपर नहीं जा रहा हूँ। लेकिन मेरा अपना देखा हुआ ये है कि पहले के मुकाबले महिलाओं की आर्थिक आत्मनिर्भरता बढ़ी है, उनका बाहर आना जाना बढ़ा है, लोगों के साथ उठना बैठना बढ़ा है। कस्बों और शहरों में ऐसा माहौल हुआ है कि कहीं डोसा खाने या चाय पीने या समोसा खाने लड़कियां अपने किसी दोस्त के साथ उठ बैठ सकती हैं। ऐसा चल रहा है अभी। पहले के मुकाबले उनकी आज़ादी कुछ ज़्यादा देखने में आती है।
तो ज़ाहिर है कि जहाँ ऐसी आज़ादी रहेगी, उनकी दोस्ती होगी, दोस्ती में से प्रेम भी बढ़ सकता है। ऐसा शादी के भीतर भी हो सकता है, शादी के पहले भी हो सकता है, शादी के बाहर भी हो सकता है। अब इस बात को समझने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि क्या महिला अपनी शिक्षा की वजह से, आर्थिक आत्मनिर्भरता की वजह से एक सामाजिक दायरा उसका जो बढ़ रहा है सोशल मीडिया पर, उसकी नेटवर्किंग बढ़ रही है, उसके संबंध बढ़ रहे हैं, उसकी फ्रेंड लिस्ट अपनी बढ़ रही है। लोग सोशल मीडिया पे फ्रेंड्स जो हैं एक दूसरे की बड़ी तारीफ़ कर लेते हैं, एक दूसरे की फ़ोटो पे कमेंट करते हैं, मैसेज भेज देते हैं, एक दूसरे की तारीफ़ करते हैं। वहाँ की दोस्ती जो है वो एक अलग किस्म की सकारात्मक दोस्ती रहती है, जिसमें रोज़ की ज़िंदगी की तकलीफ़ें नहीं रहती। तो वहाँ अधिक सुहानी दोस्ती रहती है सोशल मीडिया पर। तो क्या उस आज़ादी के चलते हिंदुस्तान के समाज में महिलाओं को पहले के मुकाबले एक अधिक आत्मविश्वास मिल रहा है, जिसका एक इस्तेमाल हिंसा की शक्ल में भी सामने आ रहा है कि जब उनको लगता है कि मेरे साथ परिवार में बेइंसाफ़ी हो रही है, ज़्यादती हो रही है, उस वक्त क्या ऐसी हिंसा सामने आ रही है? ऐसा मैं सोचता हूँ। मेरे पास कोई डेटा नहीं है, मेरे पास कोई केस स्टडी ऐसी नहीं है जिसके आधार पे मैं लंबे चौड़े कंक्लूजन निकालूं। बिना निष्कर्षों के मैं केवल अपनी सोच को आपके सामने रख रहा हूँ। हो सकता है इससे आप पूरी तरह असहमत हों। मैंने कुछ महिलाओं से और लड़कियों से बात करने की कोशिश की इस बारे में। उनका कहना है कि हाँ, आर्थिक आत्मनिर्भरता के बाद हम अपने परिवार में पुरुषों से, चाहे वो पति हों, चाहे शादी के पहले के पिता और भाई हों, अगर लड़की और महिला आर्थिक आत्मनिर्भर हो जाती है तो वो अधिक भरोसे के साथ बात कर सकती है, अपनी पसंद और नापसंद को लेकर लड़ सकती है, अपने पति से भी लड़ सकती है। ये एक तनाव जो पहले था जिसमें महिला केवल हिंसा की शिकार भर रह सकती थी, इससे ज़्यादा की कोई गुंजाइश नहीं थी। अब वो शायद बराबरी से उसका सामना कर सकती है, वो विरोध कर सकती है हिंसा का, वो पति की, पिता की, भाई की ज़्यादती का विरोध कर सकती है। वो कह सकती है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगी, मैं अपनी तनख्वाह खुद कमाती हूँ, मेरी अपनी इनकम है। तो हो सकता है कि उसकी स्थिति परिवार के भीतर बदली हो। इस वजह से भी कहीं-कहीं पर जहाँ ज़रूरत पड़ती है वहाँ पर हो सकता है कि ऐसी महिला पहले के मुकाबले हिंसा में कुछ ज़्यादा भागीदारी कर रही हो। मैं उनकी आत्मनिर्भरता को किसी भी तरह से नकारात्मक नहीं कह रहा हूँ, इसका ध्यान रखिएगा।
मैं महिलाओं के आर्थिक आत्मनिर्भरता का बिल्कुल भी विरोधी नहीं हूँ, मैं उसकी घनघोर वकालत करता हूँ। लेकिन सामाजिक हकीकत यह है कि समाज के भीतर, परिवार के भीतर जो हिंसा होती है, वो हिंसा आम तौर पर जो आर्थिक रूप से ताकतवर है उसको हिंसा का मौका देती है, हिंसा का बढ़ावा देती है, उसको हिंसा का हौसला देती है। अब हो सकता है कि वो एकाधिकार, कमाऊ होने का एकाधिकार पुरुष का टूट रहा है। अब महिलाएं भी कमाऊ होते चल रही हैं, वो भी पढ़ लिख के एक आत्मविश्वास के साथ काम कर रही हैं, उनके भी प्रेम संबंध कहीं हो सकते हैं। अभी तक केवल मर्द के प्रेम संबंध रहते थे, उसी के अवैध संबंध रहते थे, वो जैसा चाहे करता था, उसकी एक बीवी, दूसरी बीवी, दो प्रेमिकाएं सब हो सकते थे। वक्त बदल रहा है, अब महिलाओं का भी ऐसा हो सकता है। मुझको एक, एक नौजवान महिला ने कहा, जिसकी उम्र कम है लेकिन शादीशुदा है, उन्होंने मुझसे ये कहा कि आज बहुत से टीवी सीरियल ऐसे बन रहे हैं, बहुत सी फिल्में ऐसी बन रही हैं जिसमें महिला को एक मजबूत किरदार की तरह पेश किया जाता है। ऐसे बहुत सारे सीरियल आ रहे हैं, ऐसे ओटीटी, ओटीटी प्लेटफॉर्म पे भी ऐसे सीरीज़ आ रही है जिसमें महिला को एक मजबूत किरदार की तरह पेश किया गया है। उसको देखने वाली महिलाओं के मन में भी इसका असर पड़ता है, वो एक अलग किस्म के आत्मविश्वास से भरती हैं। उनको दूसरी जब हिंसा की खबरें वो पढ़ती हैं कि कैसे किसी महिला ने उसको ब्लैकमेल करने वाले पति को उसने मार डाला या प्रेमी को उसने मार डाला, जब इस तरह की खबरें आती हैं तो हो सकता है कि उनका भी असर होता हो, हो सकता है कि टीवी और सिनेमा इसका भी असर होता हो, हो सकता है अपनी आर्थिक आत्मनिर्भरता से उसको ताकत मिलती हो। ऐसा मिला-जुला कई तरह का असर हो सकता है। मैं बहुत ही किसी नतीजे पर, निष्कर्ष पर मेंढक की तरह छलांग लगाना नहीं चाहता, लेकिन मैं ये ज़रूर देख रहा हूँ कि ऐसी हिंसा में वो महिलाएं अधिक शामिल दिखती हैं जो कामकाजी हैं, जिनका दुनिया से संबंध है, जिनके दोस्त हैं, प्रेमी हैं, जिनके संबंध हैं बाहर, जो सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं। ऐसी महिलाएं मुझको हिंसा का फैसला लेते हुए ज़्यादा दिखती हैं। शायद, शायद सोशल मीडिया की एक ताकत उनके काम आती है वहाँ पे, शायद वो संपर्क उनके काम आते हैं, शायद वो दोपहिए पे कहीं भी जाना आना, उससे उनकी नेटवर्किंग बड़ी होती है। हो सकता है मोबाइल फ़ोन पे मैसेज, फ़ोटो आना जाना, इससे भी एक अंतरंग संबंध लोगों से बनते हैं, जो ज़रूरी नहीं है कि कोई वैध अवैध सेक्स संबंध हो या प्रेम संबंध हो। आज के ज़माने में कई किस्म की दोस्ती भी रहती है।
तो मैं उज्जैन की इस घटना से सोच रहा था और इसको सोचते सोचते मुझको कुछ एक बातें सूझी। इनमें मैंने कुछ लोगों से बात की तो जो अलग अलग पहलू मेरे सामने आए हैं वो ये हैं। इनमें साफ साफ कम से कम एक महिला ने मुझको ये कहा कि आप इसको किसी भी तरह से वीमेंस एम्पावरमेंट, महिला की आर्थिक आत्मनिर्भरता, उसका सशक्तिकरण, ऐसी भाषा इसके बारे में इस्तेमाल मत कीजिए वायलेंस की घटनाओं में। तो मैं नहीं करना चाहता, मैं अपने वो शब्द वापस लेता हूँ। मैं मान लेता हूँ कि इसका महिला सशक्तिकरण से लेना देना नहीं है, लेकिन ये देखना पड़ेगा, और ये देखना इसलिए पड़ेगा कि ये भारतीय समाज में मर्दों के समझने की ज़रूरत भी है कि महिलाएँ अब केवल दहेज हत्या में लाश में तब्दील होने वाली एक बेबस महिला नहीं रह गई है। अब वो अधिक संख्या में निकल कर जाकर बलात्कार की भी रिपोर्ट करती है, ब्लैकमेलिंग की भी रिपोर्ट करती है, प्रेमी के खिलाफ भी रिपोर्ट करती है, और प्रेमी ने अगर शादी का वायदा करके देह संबंध बनाया है और धोखा दे दिया है, शादी नहीं कर रहा है, इसकी भी रिपोर्ट करने महिलाएँ अब निकल रही हैं। तो महिलाएँ न केवल गैर कानूनी काम हिंसा करने में आगे बढ़ रही हैं, बल्कि वो अपने कानूनी हक की लड़ाई करने में भी आगे बढ़ रही हैं। तो महिलाएँ कुल मिलाकर पहले के मुकाबले अपने आप को अधिक ताकतवर पाकर बाहर निकल रही हैं। हो सकता है इनका एक छोटा सा हिस्सा कुछ हिंसक घटनाओं में भी शामिल रहता हो। तो ये समझने की ज़रूरत है कि 20-25 बरस पहले की भारतीय महिला और आज की भारतीय महिला में एक बुनियादी फ़र्क है। वो आज अधिक ताकतवर है। उसकी इस नई ताकत, उसके इस नए स्वाभिमान, उसके नए आत्मविश्वास, इसको समझने की ज़रूरत है, इसका सम्मान करने की ज़रूरत है, वरना वो केवल हिंसा सहने वाली नहीं है। ज़रूरत पड़ने पर, बेबस होने पर, मजबूर करने पर वो किसी हिंसा पर उतारू भी हो सकती है, जैसा कि उज्जैन में हुआ है। मैं हिंसा की वकालत नहीं कर रहा हूँ, मैं महिलाओं को अधिक हिंसक नहीं कह रहा हूँ, मैं महिलाओं को अवैध संबंधों वाली नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं समाज में जो घटनाएँ हो रही हैं, खबरों में जो आ रही हैं घटनाएँ, उनको लेकर जो सोच रहा हूँ वो आपके सामने रख रहा हूँ कि महिलाओं की इस नई ताकत को देखकर सबको समझने की ज़रूरत है। फिर हम मिलेंगे किसी मुद्दे को लेकर। आपको ये वीडिटोरियल अगर अच्छा लगा होगा तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, अपनी टिप्पणी लिखिएगा। इस मुद्दे पे लिखने लायक बहुत कुछ है, टिप्पणी कीजिएगा और हम आपसे फिर मिलेंगे। चलते चलते एक छोटी सी सलाह, अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो हेलमेट लगा कर रखिएगा, उसका बेल्ट लगा कर रखिएगा, वरना किसी एक्सीडेंट की नौबत आने पर वो हेलमेट जो है बोतल के ढक्कन की तरह दूर जा गिरेगा।
और हाँ, अगर आप चौपहिए पर चलते हैं तो सीट बेल्ट लगा कर रखिएगा। किसी हादसे की हालत में यही दो चीज़ें ज़िंदगी बचा पाती हैं। फिर मिलते हैं।